Good morning friends, welcome to Fantasy Tips by SL Champ. तो चलिए अभी हम लोग बात कर रहे हैं सीबीए का मैच जो अभी आपको होने वाला है लगभग एक बजे के आसपास, ठीक है, जो कि आपको जियांग गोल्डन वुल्स और बीजिंग डक के बीच में होने वाला है। तो ये मैच में जो है आपको बता दूं सबसे इंपॉर्टेंट पहले जियांग गोल्डन वुल्स जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है, बीजिंग डक कुछ खास टीम नहीं है। तो यहाँ पे पॉइंट डिफरेंस जो होगा दोनों टीम के स्कोर में कम से कम पंद्रह से बीस का रहेगा। तो चलिए अब इंपॉर्टेंट प्लेयर दोनों टीम का कौन कौन सा है, स्टार्टर और एक पॉसिबल स्मॉल लीग की टीम और जीएल टिप्स आपको बताते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, एक एक टिप्स पे ध्यान दीजिएगा और स्मॉल लीग की टीम पे भी ध्यान दीजिएगा, मैक्सिमम मोस्ट प्रोबेबिलिटी वही टीम रखेंगे और जीएल कॉम्बिनेशन जरूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करें जियांग गोल्डन वुल्स का, तो जियांग गोल्डन वुल्स के साइड से मैं कुछ प्लेयर मार्क किया हूँ जो कि स्टार्टर पे ही रहते हैं। समटाइम्स यहाँ पर मैं छः स्टार्टर दिखाया हूँ तो एक स्टार्टर का भी चेंज होता रहता है। तो यहाँ पर सारे स्टार्टर का मैं आपको बता दूँ कि इस टीम का स्टार्टर बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। हमको मैक्सिमम मतलब चार पाँच प्लेयर इसके स्टार्टर से ही लेने हैं। जैसे कि इसका सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है आपको कियांग व्यू, पॉइंट गार्ड में आपको मिलेगा क्यूबो के नाम से। इस प्लेयर का स्टार्टिंग मैक्सिमम मैच में स्टार्ट करता है और इसका सबसे ज़्यादा पॉइंट और असिस्ट इसका सबसे ज़्यादा रहता है। पॉइंट मतलब तीस प्लस के आसपास रहता है और असिस्ट भी बारह पंद्रह के आसपास हर मैच में रहता है। और उसके बाद चियांग शुपेंग, सी शुपेंग का जो है इसका पॉइंट रिबाउंड और असिस्ट अच्छा रहता है, ठीक है। और वाई वांग का अगर बात करें तो इसका पॉइंट और स्टील ठीक ठाक रहता है, स्टील ही अच्छा करता है। और डब्लू लिबो जो है स्टार्टर है बट पॉइंट स्टील एवरेज देता है, कुछ उतना ज़्यादा नहीं है। लियू जी की बात करें तो ये आपको स्टार्टर में दिख जाएगा और इसका पॉइंट रिबाउंड का पॉइंट अच्छा रहता है, पॉइंट में अच्छा पॉइंट देगा और रिबाउंड भी अच्छा देगा। और बात करें एक्स जूहू की, एक्स जूहू का पॉइंट और ब्लॉक ठीक ठाक है, रिबाउंड एवरेज करता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर हो गए आपको जियांग गोल्डन बुल्स के साइड से, ठीक है। अब बीजिंग डक की बात करें तो बीजिंग डक के साइड से आपको कुछ खास वैसा दिखता नहीं है। इसके प्लेयर मैक्सिमम जो इसके बेंच पे एक दो प्लेयर है वो ठीक ठाक करता हुआ दिखता है, जैसे एक जेड फैन है और एक एस फैंग है। एस फैंग इसका बहुत ही अच्छा चॉइस है, ये जनरली बेंच पे ही रहता है बट हर मैच में पच्चीस तीस मिनट ये आके खेलता ही है। और इसका पॉइंट असिस्ट बहुत ही अच्छा है, ये हर मैच में लगभग पॉइंट आपको बीस प्लस और असिस्ट दस बारह दे ही देता है। तो एस फैंग बहुत ही अच्छा चॉइस है इस टीम का, जो बेस्ट स्कोरर होगा वो एस फैंग ही होगा। और एक प्लेयर है आपको यानक्सी जू, ये ठीक ठाक है, इसका point rebound assist block steal सब कुछ है और एक्स डी का भी सब कुछ है। तो इस दोनों में से कोई एक को लेंगे क्योंकि इस टीम से हमको ज़्यादा नहीं लेना है। एम लू स्टार्ट करता है बट उतना ज़्यादा इसका इफेक्ट नहीं है। तो ये सारा मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ बता दिया। Most important player Beijing Duck के साइड से एस फैंग, ये आपको बीजिंग डक का बेस्ट प्लेयर है एस फैन। और एक आपको यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं जेड फैन और एक्स डी, ये तीन प्लेयर इसके बहुत अच्छे हैं बीजिंग डक के। और बात करें जिहांग गोल्डन डक का तो यहाँ से क्यू वू S P choice universal S P होने वाला है। और इम्पोर्टेंट प्लेयर की बात करो तो एक एक्स जू और वाई वांग सी सफोरन, ये चार प्लेयर जो है मुझे ठीक ठाक लग रहे हैं इस टीम के। तो मैंने ये बता दिया। अब चलिए पास्ट पाँच पाँच मैच का मैं दोनों टीम का आपको रिकॉर्ड दिखा देता हूँ एक फटाफट। वीडियो ज़्यादा लंबा मैं नहीं करना चाहूँगा, शॉर्ट वीडियो रखूँगा एकदम आज, ठीक है। तो चलिए पास्ट फाइव मैच का मैं रिकॉर्ड दिखा दूँ आपको। तो पहले आप गोल्डन बुल्स की तरफ से देख लीजिए, हर स्क्रीनशॉट पर फटाफट आप लोग नज़र देते जाइएगा, ठीक है। यहाँ पे क्यूबू इस मैच में इंजर्ड हो गया था इसलिए चला गया था, इस पर ध्यान मत दीजिएगा। बाकी आपको एक्स जहांग या वो जो भी प्लेयर बताया था ये सब बस ध्यान देते चलिए स्क्रीनशॉट पे, क्योंकि अगर ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे यहाँ पे तो आपको ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। ये सारा यहाँ पे क्यूबू का आप देख सकते हैं, ठीक है, परफॉर्मेंस। अब क्यूबू का आप हर जगह परफॉर्मेंस दिखेगा, हर जगह आपको बहुत ही अच्छा दिखेगा क्यूबू का, ठीक है। इस मैच में क्यूबू खेला ही नहीं था, ठीक है। और यहाँ फिर से क्यूबू का आप देख लीजिए, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, चालीस मिनट खेला था, असिस्ट नौ है, पॉइंट दस है। और यहाँ से देख लीजिए तैंतीस मिनट है, थर्टी थ्री नाइन पॉइंट है, फोर्टीन असिस्ट है। तो जो मैंने बताया था किस प्लेयर का कौन सा चीज़ अच्छा है वो मैं यहीं से आपको सब कुछ पूरा डिटेल्स दिया हूँ। और जी जेड ल्यू का भी आप देख लीजिए, पॉइंट और रिबाउंड अच्छा है इसका, ठीक है। और ये लास्ट रहा आपको। अब यहाँ से विजिंग डक का देखिए, विजिंग डक के है आपको एस फैंग जो है, एस फैंग पे ध्यान दीजिएगा, ये अक्सर आपको बेंच पे ही खेलता हुआ दिखेगा, लेकिन इसका स्टिल देख लीजिए, पॉइंट देख लीजिए, ठीक ठाक है। और आपको पॉइंट असिस्ट अच्छा दिखेगा एस फैंग का। तो ये लास्ट पाँच मैच का परफॉर्मेंस आप देख लीजिए, सब में आपको एस फैंग ठीक ठाक करता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो चलिए ये तो बात हो गई सारे जो भी हैं दोनों टीम के। एक पॉसिबल स्मॉल लीग की टीम अभी हम आपको दिखा दें, तो पॉसिबल स्मॉल लीग की टीम आप यहाँ से देख सकते हैं। मैंने सी सुपैंग क्यूब पूरा पूरी फेवर किया है मैंने यहाँ पे। गोल्डन बुल्स के हम लोगों ने पाँच प्लेयर लिए हैं, ठीक है। और यहाँ से मैंने सी सुपैंग, क्यूबू, डब्लू लू, एक्स जू, एल जी, एल जी अच्छा चॉइस है, एक्स जू भी अच्छा चॉइस है। ये मैंने पांचों प्लेयर ले लिए हैं आपको एक टीम के। और दूसरे टीम के गोल्डन सॉरी बुल्स के साइड से मैंने यहाँ से एस फैंग, वाई जी और एक, एक प्लेयर बस मैंने लूज़ लिया यहाँ पे क्रेडिट मैनेज करने के लिए, टी जेन यू ई. इसके जगह पे आप अगर कोई और मैनेज करना होगा तो उसको कर लीजिएगा। पीपी की बात करें, एसपी तो इस मैच में फिक्स होने वाला है। पीपी का चॉइस मैं आपको दे देता हूँ। एसपी आप जीएल में भी सब में क्यूबू को ही रखना। और पीपी की बात करें तो आप एस फैंग के भी साथ जा सकते हो, सीसो फैंग के साथ भी जा सकते हो और यहाँ से एल जी ए के साथ भी जा सकते हो। तीन पीपी चॉइस है, बट एसपी चॉइस एक ही है। final team जो है हम लोग telegram पे प्रोवाइड कराएंगे। telegram पे कैसे आना है चलिए वो बता देते हैं आपको।
तो आप telegram पे जाके सर्च कर लीजिएगा simply at the rate NITISH for you, at the rate NITISH for you जैसे ही सर्च करेंगे, ठीक है, तो आपको एस एल चैम्प लिंक नाम से ग्रुप मिलेगा। ये मेरा मेन ग्रुप नहीं है, ये बस एक लिंक के लिए है। मेन ग्रुप में अभी आपको दिखाता हूँ। आपको पहले यहाँ जाना है, आपको यहाँ मेन ग्रुप का चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन कर लेना। मेन चैनल में आप देखेंगे कि कम से कम आपको यहाँ से दिख जाएगा 12.7 के सब्सक्राइबर है और सारी टीम हम लोग प्रोवाइड करते हैं। ये देख लीजिए अभी का मैच जो हुआ है उसकी भी टीम यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ से आपको सारा टीम वगैरह, किस मैच को ज्वाइन करना है, शेड्यूल सब कुछ मिल जाएगा। तो आप लोगों को सर्च करना है at the rate NITISH for you, जैसे ही सर्च करेंगे एस एल चैम्प लिंक से नाम मिलेगा, इस चैनल को आप लोग जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। और एक बात, Prime captain एप्लीकेशन का लिंक और विजन 11, ये दोनों एप्लीकेशन इसलिए क्योंकि बास्केटबॉल में यहाँ 5 मिनट एक्स्ट्रा मिलता है, विजन 11 पे क्रेडिट इशू भी नहीं है, तो इस दोनों एप्लीकेशन को आप जाके Installl कर लीजिएगा। आपको यहाँ पे एस एल चैम्प लिंक पे भी ये दोनों लिंक मिल जाएगा या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो वीडियो को मैं छोटा रखने की कोशिश किया हूँ, इसलिए थोड़ा फास्ट वीडियो बनाया है। तो सब लोग लाइक ज़रूर कीजिएगा, जो लोग नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। CBA का सारा लीग हम लोग कवर करेंगे, जितने भी मैचेज होते हैं CBA का सब कवर करेंगे और आप लोगों को वीडियो भी मिलेगी, वीडियो एनालिसिस, जिससे कि आप लोग जीएल आराम से खेल सको। और मैं पूरा नाम वो लिस्ट जो है बनाया हूँ पूरा नाम का, वो इसलिए ताकि आपको प्लेयर नेम में कन्फ्यूजन ना हो, क्योंकि चाइनीज नेम में बहुत कन्फ्यूजन होता है, इसलिए मैंने वो लिस्ट पूरा तैयार किया है। हर मैच की वो लिस्ट मैं आपको दे दिया करूँगा, जिससे कि आपको नाम में कभी कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो आप लोग telegram पे आ जाइए और विजन 11 पे जरूर खेलिए, 5 मिनट एक्स्ट्रा और क्रेडिट इशू भी नहीं है। इसकी भी टीम हम लोग आपको डेडलाइन के बाद, DREAM11 के डेडलाइन के बाद इसकी भी टीम प्रोवाइड कर देते हैं अगर कुछ चेंजेज होता है तो, ठीक है। तो चलिए अब वीडियो को यहीं रखते हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो ठीक लगा होगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो सब लोग लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि क्या इंप्रूवमेंट करना है वीडियो में, क्या नहीं करना है। और नए लोग जो भी हैं सब सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को अभी रोकते हैं, धन्यवाद।